The correct order of hydration enthalpies is, देखिए इसमें potassium, rubidium, magnesium, caesium, calcium सब के सब एस ब्लॉक एलिमेंट्स हैं ग्रुप वन एंड ग्रुप टू के। सो, इसको करने के लिए अब देखिए कि जो आपकी हाइड्रेशन एंथैल्पी होती है वो डाउन द ग्रुप डिक्रीज होती है, करेक्ट। सो इसका मतलब ग्रुप वन में अगर आप देखोगे तो L I plus, then N A plus, K plus, rubidium, then caesium, यानी ऊपर से जब नीचे आ रहे हो पीरियोडिक टेबल में इनके जो आयंस की हाइड्रेशन एंथैल्पी डिक्रीज हो रही है। सिमिलरली जब आप ग्रुप टू के में देखते हो, ग्रुप टू में भी हो जाता है, जैसे बेरिलियम है सबसे ज़्यादा होती है उसकी, उसमें फिर मैग्नीशियम की हो जाएगी, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, ठीक है, एंड बेरियम, इसके अकॉर्डिंग ऐसे हो जाता है। तो अगर आप इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन देखोगे तो क्या हो जाएगा, देखिए पोटेशियम, ठीक है, देन आया है रूबिडियम, देन सीजियम, ये उसके हो गए पोटेशियम, रूबिडियम एंड सीजियम, इसका मतलब A then B then D, and इसमें क्या है मैग्नीशियम एंड कैल्शियम, यानी सी देन ई। समझ में आया गाइस? सो ये तो हो गया अब तक ग्रुप वन और ग्रुप टू का अलग। नाउ ये तो हो गया कि जैसे जैसे साइज बढ़ रहा है हाइड्रेशन एंथैल्पी बढ़ डिक्रीज हो रही है। Now what about group one और ग्रुप टू के कंपैरिजन में, ग्रुप वन और ग्रुप टू का कंपैरिजन आप करोगे बेस्ड ऑन चार्ज, तो वी नो चार्ज जितना भी आपका होता है आयन पे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है आपके हाइड्रेशन एंथैल्पी के। नाउ सी एंड ई क्या है आपके टू प्लस यूनिट के चार्जेस हैं, तो ये ए प्लस के हैं, तो obviously C greater than E then A then B and D E will be your correct answer. समझ में आया? तो इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर फोर है इज करेक्ट।